इस वीडियो में बात करेंगे CA foundation answer sheet detail को आप लोग करेक्ट वे में कैसे फिल करोगे। जैसे कि आप लोग को पता है फ़र्स्ट एंड सेकेंड पेपर आपका डिस्क्रिप्टिव होता है और third and fourth paper MCQ paper होता है। इस वीडियो में बात करेंगे डिस्क्रिप्टिव Answersheet को डिटेल को आप लोग कैसे करेक्ट वे में फिल करोगे। देखो, आप लोग Answersheet डिटेल को ब्लू या ब्लैक बॉल पेन से फिल कर सकते हो, बट आप लोग ज़्यादा कंफ्यूज ना हो, मेरा कुछ बातें को आप लोग ध्यान रखना। देखो, आप लोग को पेपर वन या पेपर टू का Answersheet डिटेल को फिल करना या paper three and paper four का Answersheet डिटेल को फिल करना। आप लोग बस दो चीज़ का याद रखना, आपको ब्लैक बॉल पेन और दूसरा एचबी पेंसिल। अब कुछ स्टूडेंट बोलेंगे एचबी पेंसिल कहते हैं कि इसको आप मार्केट में जाना और एचबी पेंसिल पूछना शॉपकीपर से तो आपको मिल जाएगा एचबी पेंसिल इजीली। पेंसिल पे लिखा होगा एचबी पेंसिल। और कोशिश करना कि अपना सीए exam में ब्लू पेन लेके ना जाए, आप ब्लैक बॉल पेन और एचबी पेंसिल लेके जाओगे, इतना ही सही आपका काम हो जाएगा। ये जो आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है ये डिस्क्रिप्टिव Answersheet है, जो कि आपको पेपर वन और पेपर टू में मिलेगा आपको फिल करने के लिए डिटेल। सबसे पहले आपको फाउंडेशन डैश एग्जामिनेशन शो कर रहा है तो आपको यहाँ पे लिख देना फाउंडेशन एग्जामिनेशन। इसके बाद CA Foundation में कोई ग्रुप नहीं होता तो उसको ब्लैंक छोड़ दोगे। पेपर नंबर में अगर आप पेपर नंबर वन का exam दे रहे हो तो पेपर नंबर वन लिखोगे, पेपर नंबर टू का exam दे रहे हो तो पेपर नंबर टू लिखोगे। इसके बाद आप जिस भी सब्जेक्ट का exam दे रहे हो उस सब्जेक्ट का नाम लिखोगे। इसके बाद अगर आप एडिशनल सीट लोगे तो लिखोगे, अदरवाइज इसको स्किप कर दोगे। रोल नंबर आपके एडमिट कार्ड पे गिवन होगा, वहां से देख करके आप रोल नंबर बॉक्स में फिल कर दोगे। नीचे वाले पोर्शन में आपको ऊपर से देख देख करके आपको सर्कल करना पड़ेगा। देखो, जितना चीज भी आपको Answersheet पे लिख रहे हैं आप ब्लू या ब्लैक बॉल पेन से लिख सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से ब्लैक बॉल पेन से ही आप लोग यहाँ पे लिखना। और रोल नंबर के बॉक्स में भी जो रोल नंबर लिखना है वो भी ब्लैक बॉल पेन से लिखना है। आप लोगों का रोल नंबर एडमिट कार्ड पे गिवन होगा, आप लोग चेक कर लेना। रही बात सर्कल करने का, तो ये भी आप लोग ब्लैक बॉल पेन से सर्कल कर दोगे। एक बार फिर से बोलना, अगर आपको Answersheet डिटेल में सर्कल करना हो तो ब्लैक बॉल पेन का यूज कर सकते हो आप लोग, या कोई स्टूडेंट एचबी पेंसिल का यूज करना चाहे सर्कल करने के लिए तो आप लोग कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा अगर आप लोग एचबी पेंसिल का भी यूज करोगे सर्कल करने के लिए तो। ज्यादा कंफ्यूज आप लोग ना हो। अगर आपको Answersheet पे कुछ भी, भी लिखना हो या सर्कल करना हो तो आप चाहे तो ब्लैक बॉल पेन का यूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ये सिर्फ हम आपको बता रहे हैं paper number one and paper number two में कैसे फिल करना है इसके बारे में। अब बात करते हैं roll number in word. Roll number को वर्ड में कैसे लिखोगे। एग्जाम्पल के लिए ये स्टूडेंट का रोल नंबर है one two three four five six, इसको वर्ड में लिखने के लिए आप लिख सकते हो इस टाइप से भी one two three four five six, या कोई स्टूडेंट चाहे तो दूसरे तरीके से भी वर्ड में अपना रोल नंबर को लिख सकते हैं, जैसे कि one lakh twenty three thousand four hundred fifty six, इस टाइप से भी आप वर्ड में रोल नंबर को लिख सकते हो। इसके नीचे वाले बॉक्स में आप लोगों को कुछ भी नहीं करना, एग्जामिनर इसमें स्टिकर को एफिक्स करेंगे। इसके नीचे वाले बॉक्स में आपको कैंडिडेट सिग्नेचर, आपका खुद का यहाँ पे सिग्नेचर कर देना है आप लोगों को। ये सब चीज आप ब्लैक बॉल पेन से करोगे। यहाँ पे इन्विजिलेटर यहाँ पे साइन करेंगे और यहाँ पे आप लोग कुछ भी नहीं करोगे। आईसीआई के यूज के लिए यहाँ पे बॉक्स गिवन है। अब बात कर लेते हैं इस बॉक्स को आप लोग कैसे फिल करोगे। अगर आपने क्वेश्चन वन का आंसर दे दिया तो क्वेश्चन वन पे टिक करोगे, टू का आंसर दे दिया तो टू पे टिक करोगे, थ्री का नहीं दिया तो थ्री को ब्लैंक छोड़ दोगे, फोर फाइव सिक्स का आंसर दे दोगे तो फोर फाइव सिक्स पे आपको टिक कर देना है। देखो सिंपल लैंग्वेज में समझ ले तो जिसका आंसर दोगे उस पर टिक करना, जिसका आंसर नहीं दोगे उसको ब्लैंक छोड़ देना है। इसके बाद आपको ये बॉक्स में कुछ भी फिल नहीं करना है। इस बॉक्स को एग्जामिनर फिल करेंगे, आपको कितना मार्क्स आएगा ये इस बॉक्स में लिखाएगा। अब जो नीचे साइड में शो करे आपको इस बॉक्स को भी फिल नहीं करना, इसमें एग्जामिनर कितना मार्क्स आएगा वो फिल करेंगे।
यहाँ पे भी आपको कुछ भी नहीं फिल करना और नीचे में एग्जामिनर सिग्नेचर करेंगे। ये करेक्ट तरीका है Answersheet डिटेल को फिल करने का। अब डिटेल वीडियो आएगा एमसीक्यू Answersheet को कैसे फिल करना, आज ही सामने देखने को मिल जाएगा वीडियो। उस वीडियो को जरूर देख लेना आप लोग। ये तो आप लोग Answersheet डिटेल को कैसे फिल करना ये बताएं इस वीडियो में। But paper number one and paper number two में आपको आंसर लिखना भी पड़ेगा, उसको भी आपको किस पेन से लिखना है ये भी हम आपको बता रहे हैं। आंसर को आपको ओनली ब्लैक बॉल पेन से लिखना है। कोई स्टूडेंट पूछेगा जेल पेन से लिख सकते हैं क्या? बिल्कुल भी नहीं लिखना है, आपको ओनली ब्लैक बॉल पेन से ही आंसर को लिखना है, चाहे आपका पेपर वन का बात किया जाए या पेपर टू का बात किया जाए, दोनों पेपर का आंसर को आपको ब्लैक बॉल पेन से ही लिखना है। और आज शाम में वीडियो देखने को मिल जाएगा एमसीक्यू पेपर को डिटेल को कैसे फिल करना और आंसर को कैसे फिल करना पेपर नंबर थ्री और पेपर नंबर फोर को, उस वीडियो को आप लोग जरूर देख।